हेलो दोस्तों, Dekho Sikho with v.k singh में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको तीन क्वेश्चन दूंगा जो आपको खुद से करने होंगे। वेन आरेख से क्वेश्चंस हैं जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में पूछे गए हैं। Railway पुलिस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। सभी एग्जाम में इसमें आपका वेन आरेख से एक से लेके पांच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। हो सकता है कि आपके एग्जाम में एक ही क्वेश्चन आए, लेकिन एक क्वेश्चन जरूर से जरूर आता है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और, और जो आपको स्क्रीन में दिख रहा है ये क्वेश्चन, इसका आंसर देने का प्रयास कीजिए कि सही इसका डायग्राम क्या होगा। और लास्ट में मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको तीन क्वेश्चन बताऊंगा, फिर आपको तीन क्वेश्चन दूंगा कि उसका आंसर आपको सही छांटना होगा। विकल्प मैं दूंगा, जैसे इसमें विकल्प है उसी तरीके से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वेन आरेख के कई प्रकार होते हैं, कई प्रकार से क्वेश्चन उसमें पूछे जाते हैं। तो जो सिंपल आपका जो आपका न्याय वाक्य की तरह जो आपका डायग्राम बनाना होता है, उससे हमने क्वेश्चन लिया है और उसी टाइप के क्वेश्चन आपको हम देंगे। तो देखिए इसका आंसर मैं बाद में बताऊंगा। सबसे पहले तीन क्वेश्चन आप देख लीजिए कैसे आप किसके लिए कौन सा figur बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए पहला जो figur है वो कैसे बनेगा, विज्ञान दिया है, भौतिकी दिया है और रसायन शास्त्र दिया है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे विज्ञान दिया है और भौतिकी और रसायन दिया है। तो भौतिकी जो है ये भी भौतिक विज्ञान है और यहाँ पे रसायन शास्त्र जो है वो भी रसायन विज्ञान है। तो यहाँ पे जो figur बनेगा वो मान लीजिए इसको भौतिकी मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं रसायन, ठीक है। तो ये दोनों विज्ञान हैं, तो ये आ जाएंगे विज्ञान के अंदर, ठीक है। तो ये आपका figur बनेगा, यानी कि विज्ञान बड़ा में रहेगा और भौतिकी रसायन दूर दूर रहेगा और छोटा छोटा रहेगा, ठीक है। तो ऐसा आपको डायग्राम बनेगा इसका, ठीक है, ऐसा आपको बनाना है। नेक्स्ट जो आता है कुछ वाला, उसको देख लेते हैं दूसरा। देखिए नेक्स्ट टाइप में ये क्वेश्चन है, इसमें कुछ वाला आता है। देखिए इसमें कैसे बनता है, डॉक्टर दिया है, पुरुष दिया है, कलाकार है, ठीक है। तो क्या सभी कलाकार हैं वो पुरुष ही होते हैं? जरूरी तो नहीं है, ये लड़कियां भी कलाकार हो सकती हैं, होती हैं। पुरुष तो मान लीजिए एक जाति की बोध करा रहा है। यहाँ पे डॉक्टर की बात हो रही है तो डॉक्टर जरूरी थोड़ी नहीं है कि पुरुष ही होगा। तो यहाँ पे वो वाला figur हम नहीं बनाएंगे जो हमने यहाँ पे बनाया था ऐसे ऐसे, तो ये वाला figur नहीं बनेगा। यहाँ पे जो figur बनेगा वो बनेगा आपका डॉक्टर, मान लीजिए इसको डॉक्टर मान लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे पुरुष हो गया, इसको पुरुष मान लेते हैं, और कलाकार इसी में होगा, ठीक है। क्यों ऐसा बनेगा? क्योंकि देखिए पुरुष, ये जो खाली वाला एरिया है, ये ऐसे पुरुष हैं जो काम नहीं करते हैं या जो कलाकार या डॉक्टर नहीं है, कुछ और काम करते हैं, ठीक है, ऐसा संभव है। और ऐसा ये भी संभव है कि कुछ पुरुष जो है वो कलाकार हैं या कुछ पुरुष जो हैं वो डॉक्टर हैं, ऐसा भी संभव है। और ये जो आपके कलाकार हैं वो महिला हैं, ठीक है। यहाँ पे ये जो डॉक्टर हैं वो आपके महिला हैं, और ये आपका जो बीच वाला जो हिस्सा है यहाँ पे वो आपका कलाकार भी हैं, पुरुष भी हैं और डॉक्टर भी हैं, ये वाला जो पोर्शन है। तो देखिए इसमें क्या है, इसमें आपका जो डायग्राम बनेगा वो बनेगा ये कुछ वाला, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देखिए कुछ इस प्रकार का आ सकता है। देखिए ऐसे भी क्वेश्चन आपके आ सकते हैं, जीव है, मनुष्य है और ग्रह है। तो कैसे आप करेंगे, यहाँ पे अगर आप रिलेशन खोजेंगे यानी कि एक संगठन या एक जाति या कुछ ऐसा खोजेंगे जो सभी में कॉमन हो, तो यहाँ पे जीव के अंदर मनुष्य आ सकता है, ठीक है। तो ये मान लीजिए जीव है और ये आपका मनुष्य है, और ग्रह के अंदर तो जीव आता है लेकिन ग्रह समूह जो है इसका जो बन रहा है या आपका जो आपका जो बनता है सदस्य बनता है या समूह जो बनता है वो बनता है एक तरह के लोगों का। ग्रह कोई जीव नहीं है, ठीक है, या जीव जो है वो कोई ग्रह नहीं है। तो यहाँ पे सूर्य रहता तो उसको हम बना सकते हैं, तो यहाँ पे जो ग्रह है उसको अलग बनाएंगे, तो डायग्राम इसका एकदम सही यही बनेगा, ठीक है। यानी कि मैं फिर से बता दे रहा हूं, यहाँ पे जीव हो जाएगा, इसके अंदर मनुष्य आ जाएगा, कुछ और भी जीव आपका दिया है तो इसके अंदर आप कर देंगे, लेकिन अभी दिया नहीं है तो इसको हम हटा देते हैं, और ग्रह बाहर। तो ये जो डायग्राम है ये इसके लिए बनेगा। तो देखिए आप तीन क्वेश्चन आपके लगातार आएंगे, उसका आंसर आप दीजिएगा और 10 सेकेंड में मैं आपको बताऊंगा कि उसका आंसर सही कौन सा होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो बताइए कि चौथा नंबर जो क्वेश्चन है उसका सही आंसर क्या होगा, यानी कि ए बी सी डी में से आंसर सही क्या होगा, शिक्षा, एकाग्रता और आत्म साक्षात्कार के लिए। जल्दी से आंसर टाइप कीजिए। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ए, ठीक है, ए इसका आंसर होगा, शिक्षा एकाग्रता के साथ और आत्म साक्षात्कार करते रहेंगे तब आपको मिलेगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में है औरत, माँ और विधवा, बताइए कौन सा सही होगा ए बी सी डी में से। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा डी। देखिए सबसे पहले इसमें कंफ्यूजन हो सकता है बहुत सारे लोगों को। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या है, अगर एक जाति की बात करें, एक समूह की बात करें, तो यहाँ पे औरत है। औरत जो है वो माँ भी हो सकती है और विधवा भी हो सकती है, तो होती है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे बड़ा वाला हमारा हो जाएगा औरत, ठीक है। अब इसके अंदर माँ, तो जब ये पहले बन गया तो इसके अंदर माँ और विधवा बनेंगी, ये तो कंफर्म है, तो ये वाला हमारा कैंसिल हो गया, बाकी ये भी कैंसिल हो गया। अब बचे ये दोनों में कंफ्यूजन है, तो यहाँ पे कैसे हम करेंगे, तो यहाँ पे हम कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पे ये इसलिए नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे जो माँ और विधवा जो दिया है इनको अलग अलग कर दिया है। हो सकता है, देखिए हो सकता है कि माँ जो है, कुछ माँ ऐसी भी हो जो विधवा हो, तो ये जो मैंने दर्शाया है ये उन्हीं माँ को दर्शाया है, तो यहाँ पे जो कुछ वाला बनेगा सही, तो इसका आंसर डी होगा। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसमें सर्प, तोता और गाय का आपको बताना है कि सही ऑप्शन क्या होगा एबीसीडी में से। जल्दी से बताइए, लास्ट क्वेश्चन है। वेन आरेख के देखिए बहुत सारे टाइप आते हैं क्वेश्चंस, तो सबसे पहला नंबर टाइप मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए अंक से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, ठीक है, तो देखिए इसका जो आंसर होगा वो होगा ए। अब ये सब क्यों नहीं होगा, देखिए यहाँ पे तो सिंपल है, तीन दिया है तो यहाँ पे ये दो है, ये तो होगा ही नहीं। ये क्यों नहीं होगा, क्योंकि देखिए सांप, तोता और गाय में कोई भी रिलेशन नहीं होता है, तो ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे जो दिया है ये एक बड़ा वाला क्यों दिया, देखिए यहाँ पे कोई हम जाति बोध या कुछ ऐसा समूह नहीं बना सकते हैं। अगर यहाँ पे जीव या जानवर रहता तब बड़ा हम बनाते और उसमें इन तीनों को रखते, तीनों को रखते वो भी अलग अलग, क्योंकि ऐसा कुछ नहीं है जो भी इनमें, इन दोनों में या तीन तीनों में कॉमन हो। तो यहाँ पे जो figur बनेगा वो बनेगा तीनों का अलग अलग, तो ऐसे भी हो सकता है और ये ए वाला भी हो सकता है, तो इसका आंसर ए होगा। ठीक है, तो आशा करते हैं दोस्तों कि आपको ये हमारा वीडियो पसंद आएगा, तो वीडियो को लाइक जरूर से जरूर करें, क्योंकि आपका लाइक he हमारे लिए मोटिवेशन है, हमारे लिए सब कुछ है। लाइक और कमेंट करके आपने सजेशन और सुझाव जरूर से जरूर दें और इस चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमें मोटिवेशन मिलता रहे और हम आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लेके आते रहें। और इसका आंसर मैंने आपको बताया कि इसका आंसर जो आपको दिख रहा है स्क्रीन पे, इसका आंसर ए होगा। ठीक है, और वेन आरेख के लिए और भी हम आपके लिए पार्ट लेके आएंगे। फर्स्ट पार्ट था ये, वेन आरेख से और भी टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आशा करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आएगा, तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर से जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।